हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने study YouTube channel minus plus. दोस्तों यहाँ मैथ से जुड़ी हर छोटी बड़ी चीज़ बड़ी सरलता से बताई जाती है, तो अभी सब्सक्राइब करें Minus Plus को और बन जाए Minus Plus परिवार का एक खास सदस्य।
हेलो, स्वागत है आपका the minus plus पे। मैं हूं रवनीत और आज हम लोग बात करने वाले हैं द्विघात समीकरण के बारे में, Quadratic Equation के बारे में कि क्या होता है, कैसे बनाया जाता है, कितना कितना मेथड है इसको बनाने का, सारा कुछ हम बात करेंगे, सब कुछ बताएंगे, एग्जाम्पल्स बताएंगे, सारा कुछ डिटेल में बताएंगे। बस आपको करना क्या है कि वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करिए। जो कुछ भी आपके मन में आता है वो आप कमेंट भी करिए वीडियो देखने के बाद और अपने दोस्तों में शेयर भी क्या कीजिए, ठीक है। तो चलिए आज के टॉपिक पे चलते हैं। द्विघात समीकरण जो है हमारा, द्विघात इसका मतलब होता है, देखिए पहले इसको समझ लीजिए, द्विघात मतलब घात जो है वो दो होगा, घात बराबर दो, घात को क्या बोलते हैं, पावर, पावर कितना होगा, दो होगा, ये समझिए। समीकरण तो हम समझा चुके हैं पिछले पीछे, मतलब पहले हम लोगों ने समीकरण को देखा, एक चर वाला रैखिक समीकरण, दो चर वाला रैखिक समीकरण, इसको बेहतर ढंग से हम लोगों ने चार पांच वीडियो में कंप्लीट किया। अगर आपने नहीं देखा है वो वाली वीडियो तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक है, वहां पर क्लिक करोगे तो सारी की सारी वीडियो आ जाएंगी, ठीक है। तो देखिए पावर दो होना चाहिए समीकरण का, वैसा समीकरण जिसका पावर दो हो। तो देखिए कैसे हम लोग पहचानेंगे, ये है स्टैंडर्ड फॉर्म, ठीक है, पावर दो होना चाहिए, इतना आप समझिए, ठीक है। अब देखिए स्टैंडर्ड फॉर्म का मतलब क्या होता है, ये हो गया सांचा, मतलब इसमें आप रखते जाओ ए बी सी का मान और द्विघात समीकरण आप निकालते जाओ, ये वो हो गया। तो इसको पहले हम लोगों को समझना पड़ेगा। A x square plus b x plus c, power दो होगा तो देखिए ए एक्स स्क्वायर, एक्स का पावर कितना है, दो है, यहां पर एक्स का पावर कितना है, एक है। तो देखिए पावर दो होना चाहिए, लेकिन यहां पर पावर दो भी है और एक भी है। बड़ा वाला पावर जो है, जो सबसे बड़ा वाला पावर रहेगा समीकरण में वो होना चाहिए दो, तभी होगा द्विघात समीकरण। मान लीजिए अगर मान लीजिए four x cube plus three x square plus two x plus nine equal to zero. तो देखिए इसमें x का पावर जो यहाँ पर तीन है, यहाँ पर दो है, यहाँ पर एक है, तो पावर दो तो यहाँ पर भी है, लेकिन ये द्विघात नहीं होगा क्योंकि जो बड़ा वाला पावर है, सबसे पहले हम देखेंगे यहाँ पर सबसे बड़ा वाला पावर कौन है, तो तीन है सबसे बड़ा वाला पावर, तो ये त्रिघात समीकरण हो गया, ये त्रिघात समीकरण हो गया क्योंकि सबसे बड़ा वाला पावर जो है वो तीन है, तो जो बड़ा वाला पावर है वो दो होना चाहिए। इस बात को आप समझ गए, तो ये है स्टैंडर्ड फॉर्म, ठीक है। अब चलिए हम आपको समझाते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म में और कुछ। तो ये देखिए एक्स स्क्वायर, ये एक्स, तो ये तो हमेशा रहेगा, या तो x के जगह पे y रहेगा या a b c z, कोई भी वेरिएबल रहेगा इस x के जगह पे। यहाँ पर x use किए हैं आपको बताने के लिए, लेकिन ये जो है a b सी, ये जो आप देख रहे हो इसके जगह पर क्या होगा समीकरण में, तो कोई भी संख्या होगी, ठीक है। तो वो ए बी सी जो है, देखिए जहां ए बी सी वास्तविक संख्या है, मतलब निगेटिव भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, जीरो भी हो सकता है, भिन्न में हो सकता है, दशमलव में हो सकता है, कैसा भी हो सकता है वो, तो वास्तविक संख्या है, ठीक है। ए बी सी जो है कुछ भी हो सकता है, निगेटिव, पॉजिटिव और भिन्न में या दशमलव में, कुछ भी। लेकिन एक और खास कंडीशन है कि ए जीरो नहीं होगा, ए जीरो नहीं होगा, बी जीरो हो सकता है, सी जीरो हो सकता है। देखिए जीरो भी वास्तविक संख्या है, ए बी सी तीनों वास्तविक संख्या है, तो बी सी जीरो होगा, लेकिन ए के बारे में खास लिख दिया गया है यहाँ पे कि ए जीरो नहीं हो सकता है। अब जीरो क्यों नहीं होगा वो देखिए आप, देखिए ए जीरो क्यों नहीं हो सकता वो आप यहाँ पर देखिए। ए मान के चलिए ए बराबर जीरो ले लेते हैं, बी बराबर ले लेते हैं कुछ भी टू, और सी बराबर थ्री ले लेते हैं, ले लिए। ए बराबर जीरो लेने से क्या दिक्कत है वो हम आपको समझा देते हैं तुरंत, देख लीजिए। देखिए ए बराबर जीरो ले लेते हैं तो zero into x square plus b x, तो बी एक्स के जगह पे क्या देंगे टू एक्स, बी के जगह पे टू देंगे, प्लस सी के जगह पे क्या देंगे थ्री देंगे, बराबर जीरो। अब ये समीकरण आ गया मेरे पास, ठीक है। अब देखिए जीरो से किसी भी चीज में गुना करते हैं तो वो क्या हो जाता है, टर्म जीरो हो जाता है। तो इसको अगर इससे गुना करेंगे तो जीरो हो जाएगा, तो ये टर्म तो खत्म हो जाएगा, तो क्या बचेगा मेरे पास two x plus three equal to zero. तो अब ये क्या हो गया, रैखिक समीकरण हो गया। देखिए घात कितना है समीकरण का, एक, द्विघात समीकरण अब ये रहा ही नहीं। अगर ए जीरो कर देंगे हम लोग, ए अगर जीरो कर देंगे तो वो द्विघात समीकरण नहीं हो पाएगा, क्योंकि वो वाला टर्म ही यहाँ से खत्म हो जाता है। ये हो गया रैखिक समीकरण। द्विघात समीकरण पावर दो वाला होता है, तो अगर ए जीरो कर देते हैं तो समस्या हो जाएगी ना, फिर वो टर्म ही खत्म हो जाएगा। समझ गए आप लोग। अब देखिए हम आपको क्या करते हैं, एक दो एग्जाम्पल लेते हैं और समझाते हैं इसको, और इसको पहले हटा देते हैं यहाँ से। अब ये है अपना द्विघात समीकरण, ठीक है, ये स्टैंडर्ड फॉर्म है। इसमें क्या करते हैं हम लोग, ए बी सी के जगह पे मान बदलते जाइए और समीकरण आते जाएगा। जैसे देखिए ए के जगह पे फोर ले लेते हैं, फोर एक्स स्क्वायर, बी की जगह पे थ्री ले लिए, थ्री एक्स स्क्वायर, सी की जगह पे ग्यारह ले लिए, तो ये एक द्विघात समीकरण हो गया। इसी तरह से ए की जगह पे कुछ भी लीजिए, फाइव लीजिए तो फाइव एक्स स्क्वायर, बी की जगह पे टू ले लीजिए टू एक्स प्लस सी की जगह पे बाईस ले लीजिए तो बाईस, तो ये भी एक द्विघात समीकरण हो गया। तो द्विघात समीकरण तो हम लोग बना लेंगे, मतलब इससे द्विघात समीकरण पर तो हम लोग आ जाएंगे, ठीक है। लेकिन द्विघात समीकरण में करना क्या होता है उस चीज को देखिए आप। x का पावर कितना होता है इसमें, दो, x का पावर कितना है, मैक्सिमम पावर दो, तो x का दो मान आएगा, x का जो है दो वैल्यू आने वाला है यहाँ पर, ठीक है। x का जो है दो वैल्यू आएगा, वो हम लोगों को पता करना है। द्विघात समीकरण में करना क्या होता है, x का मान निकालना होता है, वो दो मान आएगा, दो आंसर आता है, एक ही समीकरण का दो आंसर, ठीक है। तो वो हम लोगों को पता करना होता है। अब मेथड भी दो है, एक है स्प्लिट, एक तोड़ करके बनाया जाता है, एक फॉर्मूला से बनाया जाता है। वो देखिए बनाया कैसे जाता है, इस बात पे आप ध्यान दीजिए। दो मेथड है, एक है स्प्लिट मेथड और दूसरा है फॉर्मूला मेथड। ठीक है, एक है उसको तोड़ के बनाया जाता है, दूसरा जो है वो फॉर्मूला से बनाया जाता है। फॉर्मूला क्या है, x बराबर minus b plus minus under root b square minus four a c by two a. अभी ये फॉर्मूला आप लोगों को हो सकता है कि लंबा लगे, चौड़ा लगे, अभी ये फॉर्मूला थोड़ा सा बड़ा लग सकता है आपको, लेकिन बाद में इसी फॉर्मूला का आप यूज करोगे। ये अभी आसान लगेगा आपको, अभी हम बता देंगे कि ये कैसे बनाया जाता है। इसमें फॉर्मूला का यूज नहीं होता है, ये फॉर्मूला है, इस तरीका से भी इसको हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, ये जो है देखिए x का जो मान निकालेंगे, x का जो इस फॉर्मूला से मान निकालेंगे, तो पहले देखिए b की जगह पे क्या देंगे, यहाँ पर जो होगा x का जो कोफिशिएंट होगा वो देंगे, उसके बाद एक प्लस का साइन माइनस का साइन, इसका मतलब क्या होता है, एक बार प्लस लेंगे एक बार माइनस लेंगे, दो मान आएगा ना, एक बार प्लस लेके सॉल्व करेंगे एक बार माइनस लेके सॉल्व करेंगे, जो आएगा वो होगा। B की जगह पे फिर ये बी स्क्वायर देंगे माइनस फोर, ए की जगह पे यहाँ पर जो रहेगा वो देंगे, ए की जगह पे, सी की जगह पे यहाँ पर जो रहेगा सो वहां देंगे, और यहाँ पर टू ए, टू गुना यहाँ पर जो रहेगा उससे दो को गुना करके इससे सॉल्व करेंगे। हम सब कुछ बताएंगे इसके बारे में, लेकिन पहले आज ये जो है इसको देखिए। बहुत लोग इसको यूज करता है, बहुत लोग इसको भी यूज करता है। हम अधिकतर ये फॉर्मूला वाला मेथड यूज करते हैं और कभी-कभी इस मेथड पे हम आते हैं। तो ये मेथड भी सीखिए आप, ये भी सीखिए, जो आसान लगता है उस उससे आप आगे बढ़िए, ठीक है, लेकिन सीखिए दोनों। तो अभी पहले ये सीखते हैं, इसके लिए हम लोग एक एग्जाम्पल लेते हैं, वो देखिए। अब देखिए यहाँ पर आप लोग थोड़ा ध्यान से देखिए, जो स्प्लिट मेथड है, स्प्लिट का मतलब होता है तोड़ना, ठीक है, स्प्लिट का मतलब क्या होता है, तोड़ना, तो तोड़ेंगे इसमें, ठीक है। तो एग्जाम्पल वन जो है इसको देखिए आप लोग ध्यान से देखिए, समझने वाली बात है यहाँ पर, ये आपको समझना चाहिए और समझना पड़ेगा तभी आप इसको सॉल्व कर पाओगे। और ये मेथड भी सीखना बहुत जरूरी है, क्योंकि कभी-कभी जब देखिए फॉर्मूला का यूज तो हम करेंगे हर जगह, लेकिन ये अगर आपको पता रहता है, कभी इजी आ गया सामने में तो आप देख करके ही आंसर बता दोगे, और फॉर्मूला करने जाओगे तो फॉर्मूला में जो प्रोसेस है दो तीन स्टेप तो करना ही पड़ेगा, तो इसलिए इसको सीखिए। इसमें देखिए ध्यान से देखिए कि करना क्या पड़ता है। स्प्लिट मतलब तोड़ना, और किसे तोड़ते हैं वो देखिए। ये जो टर्म है अपना बीच वाला एक्स वाला, देखिए एक्स का पावर वन वाला, ये जो यहां पर देखिए एक्स स्क्वायर है plus four x plus three है, एक्स स्क्वायर में इसका कोफिशिएंट एक ले लेते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सिर्फ आपको समझाने के लिए, सिर्फ आपको समझाने के लिए, इसके बाद कभी नहीं लेंगे, आप भी मत लेना, लेकिन अभी आपको बताने के लिए, क्योंकि एक से किसी भी संख्या में गुना करते हैं कोई फर्क तो पड़ता नहीं है। तो अब देखिए हम क्या करेंगे इसमें कि स्प्लिट मतलब होता है तोड़ना, तो तोड़ेंगे इस टर्म को, दो भाग में तोड़ना होता है। तोड़ने का मतलब क्या होता है ये समझ, जैसे देखिए फाइव है, इसको तोड़ना है, फाइव को तोड़ना है, तो हम लोग ऐसे कर सकते हैं one plus four is equal to five, देखिए बराबर फाइव होगा, या टू प्लस थ्री कर सकते हैं, या थ्री प्लस टू कर सकते हैं, या सिक्स माइनस वन कर सकते हैं, या सेवन माइनस टू कर सकते हैं, या एट माइनस थ्री कर सकते हैं, या नाइन माइनस फोर कर सकते हैं, या टेन माइनस फाइव कर सकते हैं। इस तरह से और भी बहुत कुछ कर सकते हैं, बराबर पाँच आना चाहिए, ठीक है। तो पाँच को अगर दो भाग में तोड़ते हैं तो या तो ऐसे तोड़िए, या ऐसे तोड़िए, या ऐसे तोड़िए, या ऐसे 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 ऐसे, आप कैसे भी तोड़िए, इस तरह से आप तोड़ सकते हो। और भी बहुत सारे तरीके होंगे जिससे आप इसको तोड़ सकते हो, है कि नहीं? समझ में आ रहा है? तोड़ना मतलब क्या? मतलब दो भाग में बांटना, या तो दो, मतलब फोर एक्स के लिए, फोर एक्स के लिए दो ऐसी संख्या लीजिए, दो ऐसा टर्म लीजिए जिसको या तो जोड़ने पर या फिर घटाने पर इतना आ जाए। दो ऐसा टर्म लीजिए जिसको जोड़ने पर या घटाने पर इतना आ जाए। मान लीजिए आप ले लेते हो एक ए, दूसरा बी, और जोड़ने पर फोर एक्स आ रहा है। एग्जाम्पल के लिए पहला आपने लिया टर्म ए, दूसरा लिया बी, जोड़ने पर फोर एक्स आ रहा है, एग्जाम्पल मात्र है, ठीक है। एक और कंडीशन है, ए और बी को गुना करने पर, ए और बी को गुना करने पर आपको कितना आना चाहिए, ये जो है टर्म ये और ये, इस दोनों को गुना करने पर जितना होता है उतना आना चाहिए। मतलब ए गुना सी, मतलब ये वाला ए, मान लीजिए यहाँ पर एक्स वाई ले लीजिए, नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगा, एक्स वाई भी नहीं लीजिए, पी और क्यू ले लीजिए, पी क्यू लेते हैं यहाँ पे, पी गुना क्यू। देखिए P plus Q बराबर फोर एक्स आ जाता है, एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए P plus Q बराबर फोर एक्स आ जाता है, तो P और Q को जब हम गुना करेंगे तो A और C को गुना करने पर जितना आता है उतना आना चाहिए। समझिए यहाँ पर एग्जाम्पल से हम आपको समझाएंगे, ये चीज हम यहाँ पर लिख देते हैं, P plus Q is equal to four x, P Guna Q बराबर A गुना C, ठीक है। अब देखिए हम आपको समझाते हैं, तोड़ना तो आप सीख गए, यहाँ पर देखिए तोड़ा कैसे जाता है, या तो जोड़ के या घटा के इतना आना चाहिए, तोड़ने का मतलब वही होता है। अब समझिए इस एग्जाम्पल को सॉल्व करेंगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा, क्लियरली आ जाएगा समझ में। ध्यान से देखिए यहाँ पर इस मेथड में यही एक दिक्कत है कि तोड़े कैसे, ठीक है, बाकी सब कुछ क्लियर है, सभी को कंफ्यूजन है इसी बात में, इसलिए हम कहते हैं कि इस चीज को देखिए, ठीक है। एक बार अगर आपने लाइक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए प्लीज, ठीक है। अब देखिए फोर एक्स को हम दो भाग में बांटते हैं, फोर एक्स को हम दो भाग में बांटते हैं, फोर एक्स है तो या तो हम x plus three x लिख सकते हैं, या two x plus two x लिख सकते हैं, या फाइव एक्स माइनस एक्स लिख सकते हैं, या six x minus four x, six x minus two x लिख सकते हैं, ठीक है। इस तरह से अगर हम फोर एक्स को लिखेंगे तो फोर एक्स लिखा जा सकता है, एक्स प्लस थ्री एक्स या two x plus two x या five x minus x, six x, और भी बहुत सारे तरीका है जिससे हम इसको कर सकते हैं। अब देखिए ध्यान दीजिए, P plus Q बराबर फोर एक्स आना चाहिए। तो मान लीजिए इस दोनों को जोड़ने पर ये आ रहा है, इस दोनों को जोड़ने पर भी ये आ रहा है, इस दोनों को जोड़ने पर भी ये आ रहा है, इस दोनों को जोड़ने पर भी ये आ रहा है। लेकिन इस इसमें से कौन सा है जिसको आपस में गुना करने पर इसको और इसको गुना करने के बराबर आ रहा है। अब देखिए वन गुना थ्री, वन गुना ये पूरा ले लीजिए थ्री एक्स स्क्वायर, थ्री गुना वन एक्स स्क्वायर तो थ्री एक्स स्क्वायर इतना आना चाहिए गुना करने के बाद। तो देखिए ये जो फर्स्ट वाला है अपना, इसको इसको गुना करेंगे तो थ्री एक्स स्क्वायर आ जाएगा। एक्स प्लस थ्री एक्स को गुना कर देंगे, यहाँ जोड़ के बदले गुना अगर करते हैं तो थ्री एक्स स्क्वायर आ जाएगा। तो इस ये टर्म हम लोग उठा लेंगे। यहाँ देखिए इस दोनों को अगर गुना करते हैं तो दो दूनी चार, फोर एक्स स्क्वायर हो जाएगा, जो कि नहीं चाहिए हम लोगों को, चाहिए थ्री एक्स स्क्वायर। क्यों? क्योंकि ये अपना पहला टर्म और ये दूसरा टर्म, इस दोनों को गुना करने पर जितना आता है उतना आना चाहिए। तो ये वाला टर्म हम लोग सिलेक्ट करेंगे। ध्यान से देखिए, x plus three x, x plus three x, four x के बदले हम लोग फोर एक्स को तोड़ करके हम लोग क्या लिख दिए, एक्स प्लस थ्री एक्स। इस बगल क्या है थ्री, यहां पर क्या है एक्स स्क्वायर लिख दीजिए। अब हो गया, अब हो गया। देखिए अब कुछ इसमें दिक्कत नहीं है, जो होना था वो हो गया। अब देखिए इसमें क्या करना है। अब इस दोनों टर्म में और इस दोनों टर्म में जो कॉमन है, देखिए इस दोनों में x common है। कॉमन का मतलब होता है जो दोनों में हो, कॉमन का मतलब होता है उभयनिष्ठ जो दोनों में हो। इस दोनों में x common लीजिए, x common लीजिए, यहां पर बच गया x plus यहां पर बच गया एक, क्योंकि देखिए x को x से गुना करेंगे एक्स स्क्वायर, फिर प्लस का साइन, फिर x को वन से गुना करेंगे तो x, तो इसको ऐसे लिख दिए, प्लस का साइन है, प्लस का साइन दीजिए। इस दोनों में क्या कॉमन है, जो दोनों में है, तीन दोनों में है, तो तीन ले लीजिए। अब यहां पर क्या बच गया x plus, यहां पर क्या बच गया वन, देखिए थ्री गुना x, three x plus three गुना वन थ्री, इस तरह से हम लोग लिख देंगे। अब देखिए हमारे पास एक टर्म है ये, दूसरा टर्म है ये, ठीक है, एक टर्म है ये, दूसरा टर्म है ये। अब इस दोनों में देखिए x प्लस वन जो है, ये जो x प्लस वन है, ये x प्लस वन जो है कोष्ट में, ये दोनों में है। इसको पहले एक बार आप कॉमन लीजिए, x प्लस वन लिखिए, ब्रैकेट दीजिए, और अब ये जो बाहर में बच गया है x और ये प्लस थ्री, इसको भी लिख दीजिए x प्लस थ्री ऐसे, ये बच गया ऐसे, बराबर जीरो। यहां तक आप समझ गए कैसे आए हम, ठीक है। मेहनत यहां पर है, इसको तोड़ने में मेहनत है, ठीक है। उसके बाद ये सब आसान है। अब देखिए यहां पर दो टर्म हुआ था तो x प्लस वन दोनों में था, तो x प्लस वन हम कॉमन ले लिए, ठीक है। X प्लस वन कॉमन ले लिए तो बच क्या गया, यहाँ पर x बच गया, x लिख दिए, प्लस थ्री प्लस थ्री, ठीक है, इस तरह से कर लेते हैं।
अब x का दो मान आएगा, हम आपको क्या बताए थे, x का दो मान आने वाला है, तो पहला कैसे आएगा, देखिए x plus one ये जो है बराबर जीरो कर दीजिए, x बराबर कितना आ जाएगा, ये प्लस वन उस साइड जाएगा तो माइनस वन, एक आंसर तो ये आ गया। दूसरा आंसर इसको लेके चलेंगे, x plus three बराबर जीरो करेंगे, x बराबर ये प्लस थ्री उस तरफ जाएगा तो माइनस थ्री, दूसरा आंसर ये आ गया हमारे पास, x बराबर माइनस वन, x बराबर माइनस थ्री, ये दोनों हमारा आंसर है। x का दो मान आएगा, हम पहले ही हम आपको बता दिए थे कि x का दो मान आने वाला है, x का दो मान आ गया, ठीक है। अब चलिए एग्जाम्पल, दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है, एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। अब ये दूसरा एग्जाम्पल है हम लोगों का, इसमें आप लोगों को क्या करना है, आप जानते हैं अभी से कि ये जो बीच वाला टर्म है x वाला, x का पावर वन वाला, इसको हम लोगों को तोड़ देना है दो भागों में। इस तरह से तोड़ना है कि उसको जोड़ने या घटाने पर थ्री एक्स आ जाए, लेकिन उस दोनों को गुना करने पर कितना आ जाना चाहिए, दस एक्स स्क्वायर आ जाना चाहिए। देखिए p गुना q करने पर कितना चाहिए, फर्स्ट वाला ये जो है c और ये जो पूरा इसको गुना करने पर जितना आता है दस गुना एक्स स्क्वायर बराबर कितना आ जाएगा, दस एक्स स्क्वायर। तो दो ऐसा टर्म चुनिए जिसको गुना करने पर इतना आ जाए, मतलब p गुना q करने पर दस, दस एक्स स्क्वायर आ जाए और उसको जोड़ने पर p plus q करने पर थ्री एक्स आ जाए, थ्री एक्स नहीं माइनस थ्री एक्स आ जाए, ठीक है। Minus plus का ध्यान आपको विशेष रूप से देना है, माइनस थ्री एक्स आ जाए और गुना करने पर माइनस दस एक्स स्क्वायर आ जाए, क्योंकि देखिए यहाँ पर माइनस दस है, माइनस दस को आप एक्स स्क्वायर से गुना करोगे तो माइनस दस एक्स स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। माइनस और प्लस पर आपको खास ध्यान देना है, क्योंकि अगर ये आप खास ध्यान नहीं दोगे तो बहुत जगह गलती करोगे आप, ठीक है। तो माइनस दस एक्स स्क्वायर आना चाहिए गुना करने पर और जोड़ने पर माइनस थ्री एक्स आना चाहिए। अब कैसे तोड़ोगे आप, देखिए इससे पहले वाला इससे इजी था, ये उससे थोड़ा टफ है, यहाँ पर सोचना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन जब हम लोग फॉर्मूला वाला मेथड सोच सीखेंगे ना तो कोई दिक्कत नहीं होगी, हम कोई भी हो झट से करेंगे। अभी देखिए इसको कैसे तोड़ते हैं, दो भाग में तोड़ना है, जोड़ने पर आ जाना चाहिए थ्री एक्स, गुना करने पर दस आना चाहिए। पांच और दो देखिए, पांच दूनी दस और पांच में से दो माइनस करते हैं तो थ्री। ये सोचना पड़ता है भाई साहब, देखिए ये जो है ना कौन सी संख्या लेंगे ये सोचना पड़ता है, इसके लिए क्या मतलब ये आपको सोचना पड़ेगा, दिमाग लगाना पड़ेगा यहाँ पर जो कौन सी संख्या ले। और देखिए ये इसमें तो दिमाग लगाना पड़ेगा, आप बहुत सारे एग्जाम्पल करोगे खुद से तो जल्दी जल्दी आपसे दिमाग लगेगा, अभी थोड़ा कठिन लगेगा, लेकिन जब फॉर्मूला वाला मेथड आप सीखोगे, फॉर्मूला वाला मेथड, तो उसमें फिर आपको ये सब समस्या नहीं होगी, बस आपको फॉर्मूला याद रहना चाहिए, आप बना दोगे, ठीक है। और इसमें क्या दिक्कत होने वाला है कि अभी तो ये इजी इजी है तो दिमाग भी लग जाता है, ठीक है, लेकिन जब कठिन आ जाएगा, जब रूट वाला संख्या आ जाएगा, ये सब आ जाएगा, तब इसमें हम लोग फंस जाएंगे, तब हम लोगों को यूज करना पड़ेगा फॉर्मूला वाला मेथड, ठीक है, आसानी के लिए। इसमें समय बहुत ज्यादा लग जाएगा सोचने में, दिमाग उतना जल्दी लग नहीं पाएगा।
अभी देखिए ये वाला हम लोग सोच लिए कि फाइव और टू होगा, लेकिन होगा कैसे, माइनस थ्री एक्स आना चाहिए, तो minus five x plus two x ले लेते हैं। तो देखिए पांच दूनी दस, ये माइनस में है ये प्लस में है, अगर गुना करेंगे माइनस फाइव एक्स गुना टू एक्स तो कितना हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस पांच दूनी दस और एक्स स्क्वायर, ठीक है। और जोड़ने पर कितना आ जाएगा, five x plus two x, five x minus में है तो ये आ जाएगा माइनस थ्री एक्स, तो ये सिलेक्टेड हो गया माइनस फाइव एक्स और प्लस टू एक्स में इसको तोड़ देते हैं, minus five x plus two x. देखिए इसको सॉल्व करेंगे तो थ्री एक्स आ जाएगा, यहाँ पर टेन लिख दीजिए, यहाँ पर एक्स स्क्वायर लिख दीजिए, ठीक है, क्लियर है। अब तो आसान है, अब तो आप लोग जानते ही हो कि क्या करना है। अब इसको करना क्या है, ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए इस चीज को। अब यहाँ माइनस का चिन्ह है, अब इस दोनों में क्या कॉमन है, इस दोनों में क्या कॉमन है, उस चीज को आप देखिए, इस दोनों में क्या कॉमन है, एक्स कॉमन है, एक्स हम लोग ले लेते हैं, यहाँ पर बच जाएगा एक्स, यहाँ पर बच जाने वाला है फाइव, ठीक है। उसके बाद इस दोनों में देखिए क्या कॉमन है, इस दोनों में टू कॉमन है, दो इसमें है, दो इसमें भी है। अब कहोगे इसमें दो कहाँ है, ये दस है तो दस का मतलब क्या होता है, दो गुना पांच, तो दो तो इसमें भी है। अब यहाँ पर प्लस दीजिए चाहे माइनस दीजिए, जो भी दीजिए, प्लस अगर आप देते हो यहाँ पर, यहाँ पर आप दे दो प्लस टू कॉमन ले लो, ठीक है, प्लस टू कॉमन ले लिए तो यहाँ बच गया एक्स और यहाँ बच गया माइनस फाइव बराबर जीरो। यहाँ पर प्लस टू कॉमन ले लिए तो देखिए प्लस टू है यहाँ पे, तो इस दोनों को अगर गुना करते हैं तो प्लस टू एक्स और ये माइनस में है ये प्लस में है, प्लस माइनस माइनस दो पंच दस, ठीक है, क्लियर है। अब देखिए ये एक टर्म है, दूसरा टर्म ये है, इस दोनों में क्या कॉमन है, एक्स माइनस फाइव कॉमन है। उसके बाद बच क्या गया हमारे पास, एक्स और plus two, x plus two बराबर जीरो दीजिए। हमारे पास एक्स का दो मान आने वाला है, पहला मान कैसे आएगा, एक्स माइनस फाइव बराबर जीरो, एक्स बराबर हो जाएगा फाइव क्योंकि माइनस फाइव उस तरफ जाएगा तो प्लस फाइव, और दूसरा यहां से लेंगे एक्स प्लस टू बराबर जीरो, एक्स बराबर ये जो टू प्लस में है उस तरफ जाएगा तो माइनस टू हो जाएगा, तो x बराबर माइनस टू, एक्स बराबर फाइव, ये दोनों हमारा जो है वो आंसर है, ठीक है, ये दोनों जो है हमारा वो आंसर है। तो इस तरह से बनाया जाता है Quadratic Equation, तोड़ने वाला जो मेथड है यही है, मतलब स्प्लिट करके पहला जो हमारा तरीका है वो यही है। लेकिन अगर कुछ कठिन दे दिया जाए आपको तब आप यहां पर तोड़ नहीं पाओगे, सोच नहीं पाओगे, उसके लिए आपको जरूरी जरूरत होगी फॉर्मूला का, और फॉर्मूला में और भी कुछ खास चीज है जो कि मैं कल बताऊंगा। आज के लिए बस इतना ही, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।